Jai Guru Ji, शुक्राना गुरुजी, सारी संगत को जय गुरुजी। आज मैं आप सबसे बात करूंगी कि अगर अकेले हो तो गुरुजी से बात किया करो। बहुत ही अच्छी लाइन है, अगर अकेले हो तो गुरुजी से बात किया करो और अगर किसी के साथ हो तो गुरुजी के बारे में बात किया करो। ये मोमेंट बहुत प्यारा होता है जब आप गुरु संगत से बात कर रहे होते हो, क्योंकि वो अपने सत्संग, लाइफ एक्सपीरियंस बताते हैं और आप अपने सत्संग शेयर करते हो, तो उनमें गुरु जी की प्रशंसा होती है, क्योंकि वो सत्संग भी जाते हैं, मंदिर भी जाते हैं, तो उन्हें सब कुछ पता होता है। लेकिन जब आप उनसे बात करते हो जो अभी गुरु जी के बारे में नहीं जानते, उनके चमत्कार के बारे में नहीं पता, तो वो सोचते हैं अपने गुरु जी के बारे में ऐसे ही बता रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जब वो एक बार बड़े मंदिर जाते हैं तभी पता चलता है कि वहाँ एक ऐसी एनर्जी है जो आपको पूरा चेंज कर देती है। जब भी आप अपने आप को अकेले फील करो तो आप सोचो गुरुजी आपके साथ हैं, आप उनसे उनके स्वरूप से बातें करो। ऐसा करने से आपका गुरुजी के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग होता चला जाएगा। पर ऐसा नहीं है कि आप जब सैड फील करो या अकेले फील करो तभी बात करो। गुरुजी से बातें करनी है, आप एक नियम बना लो, पूरे दिन में एक बार गुरुजी के साथ पाँच या दस मिनट ज़रूर बात करो। जब हैप्पी हो तो हैप्पीनेस शेयर करो और जब सैड हो तो अपनी सैडनेस शेयर करो। गुरुजी से बोलो, गुरुजी आपको सब पता है, सारी प्रॉब्लम्स पता है, आप ही को हमारा कल्याण करना है, आप ही को नैया पार करानी है। हम जैसे अपने फ्रेंड से बातें करते हैं वैसे ही आपने गुरुजी से ए टू जेड बातें शेयर करनी है, ताकि गुरुजी आपके बहुत अच्छे दोस्त बन जाएं। और वो पहले से ही सब कुछ जानते हैं, लेकिन जब आप खुद से उनको अपने बारे में बताते हो तो उन्हें बहुत अच्छा फील होता है कि हाँ, मेरे लिए टाइम निकाल रहा है। गुरुजी के सत्संग जाओ, जब भी आपको पता चले गुरुजी का सत्संग है कहीं पे, तो पूरी कोशिश करो कि वो सत्संग अटेंड करो, क्योंकि तब आप नई नई संगत से जुड़ते जाते हो और आपका कनेक्शन स्ट्रांग होता रहता है, आपका गुरु परिवार बढ़ता रहता है। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पर न्यू हो तो इसको सब्सक्राइब कर देना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।